जैसे कि मेरा तालुक जो है जंजवा राजपूत घराने से है और जंजवा राजपूत घराने की एक रिवायत है कि उनके रगों में पोजी खून है आजादी से पहले एक वक्त ऐसा भी था जब वतन की लाखों जाबाज सिपाही एक ऐसी जंग लड़ रहे थे जिससे भारत की आजादी का कोई तालुक नहीं था अंग्रेजों के बढ़ते जुल्म से उसी फोज के अंदर देश की आजदी की चिंगारी उठी। उसी चिंगारी से एक फोज ऐसी भी वनी जिसका मकसद था हिंदुस्तान की आजदी और फोज का नाम था आजाद हिंद फोज। जैसे जनरल शानवाद साब ने नेता जी के अजाद इन फोज में दाखिल होके चलो दिल्ली का फैसला लिया तो उनके दिमाग में कई चीजें ये भी आई कि मेरा सगा छोटा भाई इंडियन आर्मी से मेरे सामने आएगा उन्होंने जंग लड़ी, भाई भी सामने आया, भाई के भी गोली लगी लेकिन उन्होंने कभी भी हल्की सी भी शिकन उनके माथे पे नहीं थी एक रिवायत हांदान की रगों में फोजी खून तो ऐसे 80 फैमिली के मेंबर फोज में थे तो आज हम आपको आजाद हिंद फोज के पहले कमांडेंट चीज मेजर जनरल शाहनवास खान के पोत्र आदिल शाहनवास खान से रूबरूब करवाते हैं आद आप, मेरा नाम आदिल शानवास खान, मेरा तालुक मेरट से है, जैसे अगर आप हिस्ट्री उठा के देखेंगे जनरल शानवास खान की, उनकी पेदाईस मतोर गाउं में हुए जो रावल पिंडी के पास होता था, राष्ट्य मिलिटरी अकैडमी में उनकी अजूकेश जनरल महन सिंग भी है इसमें, जनरल महन सिंग भी है, हिसमें, जनल महन सिंगी, ही वस कमिशने ऐन अड लेफ्टेन शानवास खान इन 1939 की, तो अटो नहोंने ए कडेने अचेंड वल्वार वी लली, जब ब्रिटिक हुकॉमत की तरप से वो लड लेते हैं, तो यू यू ब्र फैसला लिया अंग्रेजोंने कि हम एक शिक्क के उपर मुकदमा लडाएंगे, एक हिंदु के उपर मुकदमा लडाएंगे और एक मुसल्मान के उपर, ताकि हिंदुस्तान में पूरा मैसेज जाए, कम्मुनिटी में मैसेज जाए, तो इस वजे से, डिलन साइगल शाहन अव और इन तीनों को तिलक करते थे, क्यों भारत मा के सपूत आप ही हो असली, सच्छे सपूत आप ही हो At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom क्या है के अजादी के बाद, जनल श्यानवाद साब ने ये फैसला लिया, मैं जो है, हिंदुस्तान में रहूंगा जनल साब मेरिट से लोकषभा लडे, तो थूरू आउट वो मिनिस्टर रहे हैं और उन्होंने मेरिट के लिए भी काफी काम किया, मेरिट के अवाम के लिए काम किया हरिदवार के पास एक गाउं होता है एथल, वहाँ पर उन्होंने क्या करते हैं अपनी फार्मिंग शुरू करी तो ऐसे उनका करीबी जो थी एक फार्मिंग से बहुत जाद है थी फार्मिंग से पैट से भूरों का बहुत शौक तो फुट खेती करते थे मुझे यह सब चीजें मुझे लगता है कि एक फैमिली से आई है मेरा जो तालुक है जैसे अब मैं जो है एक अपनी फार्मिंग भी कर रहा हूं अपनी एक कमपनी भी चलाता हूं और मेरा एक एंजियो भी है जो मैं जर्नल शानवास साफ की क्या गता है नाम से मैंने चलाया देख कि हमारी जमीन भी जो है ना वाइड लाइफ औरस्स से मिली भी थी यह काफी ऐसी चीज़ती हैं किया करते हैं पानी की दिक्कार ट्यूबल लगाया पानी के लिए किक्या री यह है तो चालिस साल के पास जब यह पेड़ नजर आ रहे हैं तो चालिस साल के हमारे बाप-दा कि यह चीज समझना मुझे लगता है कि लोगों को बहुत समझना बहुत जरूरी है कितनी मेहनत है उसमें किस तरीके से उसमें अपना क्या करता है खुन पसीना लगा रहा है तो यह जब तक आप फील नहीं करोगे कुछ चीज का मदा आनंदी नहीं आएगा देखें जो मैं ब खेती में और उनकी खेती में जमीन और आसमान का फरक है हम कहें कि हम थोड़ा कमर्शल खेती कर रहे हैं एक तरीके से गयों में हम खाट डाल ले हैं यूरिया जाल ले हैं ताकि फर्टिलाइज भी हो कीड़ा भी ना लगे इसके अंदर यहां पर जो है जितनी भी यह कीटन ब्रशक दवाई हैं का 30 परसेंट तो पहुंच जाता है पेड़ के ओब और सतर परसेंट हवा में रहता है उससे सकीन की बहुत सारी हो इसको हो रही है उससे कैंसर की बहुत सारी बिमारी हैं बढ़ रही हैं और यह आदमियों को इतना हमफिल है तो आप समझ के यह जानवर यह आज की रेट में मुझे लगता है कि लोगों को समझना जरूरी है यह बहुत इंपॉर्टन बात है यह समझना लोग कहते हैं कि अब यह नहीं क्याता है हमने हगाई और है सब दे देए और आरगनिक नहीं हुती है मतलब कर हमारे जमीन हमारे हम पार्ग बशसलिए बार कोई और क क्लाद को चाहिती हो हमारे होक종 में आज तक कोई तक आप में आचप अथा तो यह बहुत नेचरल चीज है लेकिन बगदरा फाम के हम जब खेती देखते हैं तो उसमें मुझे जो फरक लगा वो जंगल के किनारे हैं दूसरा हल्दी उगा रहे हैं वो उनके पास जब वो हल्दी उगाते हैं बीच भी उससे ही निकाल ले हैं उसमें पानी के लिए क्या करते हैं पाइपिंग्स कर रखे उन्होंने ताके धंग से क्या करते हैं पानी जा सके दूसरी वहां की सॉइल का जो है एक अलग ही नेचर है वह लाल है लाल सॉइल में ना मिनरल जादा होता है और उपर से आज तक उनकी सॉइल में कोई यूरिया खाद नहीं डला तो यह और जो मैंने उनकी हल्दी खाई और अप्रियोक किया अपने खाने में पीने में उससे जो है ना काफी फाइदा भी हुआ अगर आप साइन्टिफिकली भी देखेंगे एक हल्दी का एक बहुत में भूमी का होती है आदमी की पूरे सिस्टम में तो वहां का तेके स्पेशल थे और अबjäं गता है हो आफettes और बाथर्टर्ण में हमने क्या कैते हैं हर साल स्प्रेश कर दी और यह ओगय दीमग नहीं पूंची और यह बोड़ होगा लिकिन हल्दी को निगालना फिर उसको बीज निकालना फिर उसको पीषना सुकाना बह। भाई रह लंब परोससेश तो इसलिए मुझे लगा कि they are doing a wonderful job wildlife का फॉलोइंग है towards fields कि उनकी crops को बहुत ज्यादा नुकसान करते है यह क्या है हल्दी को देखें मुझे लगता है कि हल्दी की जड़े जरूर खोथता है wildbor लेकिन क्या है कि ज्यादा लाइकिंग ने हो थोड़ा वर्ड अपनी खान पीन नुकसान जरूर करते लेकिन नुकसान इतना करनी पाता है बगदरा फार्म्स के लोगों ने क्या किया कि आपके रहन सेन के लिए माइगरेट ना हुए आप दूसरे शायर जाके कोई नोकरी ना करें तो बगदरा फार्म्स में लोगों को यह का कि हम आपको बीच देंगे पानी देंगे, आप अपनी जमीन में यह होगाएं, और वो यह फसल में आपसे ले लूगा, और जो है मैं आपको उसका दाम दे दूगा, उनको क्या है कि उनकी जमीन का से जो है उनसे रेविन्यू जेनरेट हो गया, वहां उन लोगों को काम मिल गया, देखें, क्या है कि बगदरा फार्म जब हम गए, तो हमने देखा करें कि उन लोगों ने बहुत मेहनत करी, हल्दी की खेती जो है काफी मुश्किल है, वो समझना बहुत आसान नहीं है, जब आप देखेंगे, जब ही समझ पाएंगे, बगदरा का जिस तरीके से फार्मिंग क सूट करती है, जैसे यहां कि सॉइल जो है और्चर्ड जाधा सूट करती है, अब हम हल्दी यहां होगाएंगे, अभी होगेगी, लेकिन वो निट्रिशनल वेल्यूस जो है न इस सरजमीन पे नहीं हो पाएगी, दूसरी बात, मैंने बगदरा फार्म में यह देखा, कि वो किसी फाइदे के लिए काम नहीं कर रहे है, उनके पीछे जो है ना सिर्फ एक भूमी का मुझे नजर आती है बगदरा फार्म के काम के पीछे इमानदारी और उनके पास यह एजन्ड है कि हमें अच्छी चीज पोचानी है लोगों तक, मैंने बगदरा फार्म में जब पू इससे बढ़के कुछ नहीं हो सकता यह लगता है कि लोगों को जो है ना और गनिक के तरफ जाना चाहिए यह हमें सिहत का खाल लखना है और आपस में प्यार महबबत से रहने का हमारी जिन्दगी जो है सफर बीतेगी धन्यवाद